Hello everyone, welcome back to sugarandsaltwithricha. तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ब्रेड से बनने वाली एक बहुत ही आसान और बहुत ही हेल्दी सैंडविच की recipe, जिसको आप आसानी से ही घर पे बना सकते हैं कुछ ही मिनटों में, और ये खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है। आप चाहे तो इसको स्नैक्स में खा सकते हैं, या फिर breakfast में खा सकते हैं, या फिर बच्चों के टिफ़िन के लिए भी पैक कर सकते हैं। तो फिर देरी किस बात की, चलिए फिर स्टार्ट करते हैं इस recipe को। तो सबसे पहले यहाँ मैंने कटी हुई सब्जियाँ ली हैं, शिमला मिर्च, गाजर, टमाटर और प्याज। टमाटर के मैंने सारे सीड्स निकाल दिए थे, बीज निकाल के उसको तब कट करके रखा है। अब इन सब सब्जियों को एक बोल में डाल देंगे। देखिए, बस जैसी सारी सब्जियां डल जाएं उसके बाद मैं डालूंगी यहाँ तीन चम्मच मेयोनीज़, वेज मेयोनीज़, एक चम्मच ऑरिगेनो और एक चम्मच चिली फ्लेक्स। ये देखिए, और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो इसमें और भी सब्जियां ऐड कर सकते हैं, स्वीट कॉर्न भी ऐड कर सकते हैं, जो भी आपके पास सब्जी अवेलेबल है। और ये देखिए हमारा स्टफिंग तैयार है सैंडविच के लिए। चलिए अब तैयारी करते हैं। तो यहाँ पर मैंने चार ब्रेड लिए, मैं ब्राउन ब्रेड ले रही हूँ, आप चाहे तो वाइट ब्रेड भी ले सकते हैं। और सिंपली एक ब्रेड पे आपको अच्छे से टमाटो सॉस लगा देना है। ये देखिए, अच्छे से टमाटो सॉस लगा देंगे और इसको साइड में रख देंगे। ये देखिए, अब मैं एक ब्रेड पे जो स्टफिंग हमने तैयार की है पूरा मेयोनीज़ के साथ वेजिटेबल्स की, उसको उसको सेट कर दूंगी। ये देखिए, ऐसे पूरा अच्छे से फिल कर दूंगी और उसके बाद ये ब्रेड उसके ऊपर रख देंगे आराम से। ये देखिए, सिंपली हल्का सा प्रेस करेंगे उसको और बस साइड में रख देंगे। ये देखिए, सिमिलरली आप दूसरा ब्रेड भी ऐसे ही तैयार कर दीजिए। और ये दोनों ब्रेड तैयार हो चुके हैं। अब चलिए इनको हम बटर लगा के तवे पे थोड़ा सेक लेते हैं। ये देखिए, मैंने एक तवा गरम किया है, उस पर लगाया है बटर। आप चाहे तो ग्रिल पैन भी यूज़ कर सकते हैं यहाँ पर। और सिंपली ये जो ब्रेड स्टफ़ करके हमने तैयार की है, एक एक करके उस पर प्लेस कर देंगे। ये देखिए, और हल्का सा प्रेस कर देंगे। हमें करना क्या है, सिंपली जो एक साइड से जब ब्रेड थोड़े ब्राउन हो जाएंगे तो हम फ्लिप करके उसको दूसरी साइड से भी सेक देंगे। इसी के साथ ऊपर थोड़ा सा बटर और लगा देंगे हम, ताकि जो हम फ्लिप करें तो वो अच्छे से सेक जाए। ये देखिए, एक से दो मिनट लगते हैं इसमें हार्डली बनने में, बहुत ही जल्दी बन जाता है ये। चलिए चेक कर लेते हैं। और ये देखिए, अच्छे से हमारा क्रिस्प हो चुका है, ब्राउन हो चुका है। इसको फ्लिप कर लेंगे और ऐसे सिंपली दूसरी साइड से भी हल्का सा ब्राउन होने तक सेक लेंगे इसको।
और बस ये देखिए तैयार है हमारी सैंडविच, veg sandwich बनकर कुछ ही मिनटों में। बस अब सिंपली इनको प्लेट में रखेंगे और इनको कट कर लेंगे। तो ये देखिए तैयार है हमारी सैंडविच, जो अंदर से सॉफ्ट और बाहर से उतनी क्रिस्पी लगती है। एक बार इस recipe को ट्राई ज़रूर करना और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको कैसी लगी। और अगर वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना। और ऐसे ही मेरे चैनल पर बने रहें ताकि आपको नई नई recipe की अपडेट्स मिलती रहें। चलिए फिर मिलते हैं एक और नई recipe के साथ। तब तक के लिए thanks for watching, bye bye.